रहाहुल गांधी को बोट देके पपु का ठपप अपने माथे पे थोड़ी लगवाना है उसी के माथे पे रहने तो पपु का ठपप हमाई माथे भी जाएगा उसको बोट देंगे तो मैं तो बजरंगी अदमी मैं तो बीजे वी बाला हूं से MP का तो बहुत ज़्यादा नहीं कह सकता पर मंडला का यह है कि मंडला सुल्ट भाजपा को जाए रजहान लगता है बीजे पी के लिए हम तो केवल भाजपा को बोड देते फर्स टाइम वोड भी किया था तो बीजे पी को अभी भी बीजे पी को क्योंकि दिखता है ना मंडला में रोड मंडला में इंफ्रास्ट्रेक्टर मंडला में ट्रेन आ गई मंडला से माल बुक होने लगा सब्सकार दर्णी देखने हैं मैं हूँ मुझा अपके साथ हरजुन खजूरिया तो लोकसभा चुनाव 2024 का सर्वे करते करते अब हम आप पहुंचे हैं मध्य परदेश की मंडला लोकसभा सेट पर जी हाँ मनला में मैं मुझूद हूँ और यहाँ पर आपको बता दे कि पहले चरण यानि कि 19 एपरिल को ही जो है मतदान होने जा रहा है और यहाँ पर भी यह जो अधिकतर शेतर है वो आदिवासी बहुल शेतर है कॉंग्रेश की दरव से ओमकार सिंग मैदान में तो ही बीजेपी की दरव से केंद्रे मंत्री फगन सिंग कुलस्ते जो कई बार चुन करके संसत में गए हैं वो इस बार चुनावी मैदान में दनी मेरा यस्वन बरवे है यहीं के रहने वाली है क्या है महोल लग रहा आपको चुनाव का यहां पर अभी सांथ है फिर भी रुजान लगता है बीजेपी के लिए के कारणने से पर लगता है किई कर वीजेपी कारणने क्या कारण रोग क्या यह से के लिए. अब जैसे घर-घर रसुई यूजना जो गेश सिलेंडर दिये हैं आवास मुहया कराए हैं गरीब तबके के लोगों को और जो अनास दिये रहे हैं इसके कारण बहुत जादा प्रभावी थे जनता अब लेकिन लोगसबा में फिर से बीजे पी ने बरोटा जेता है इसको कैसे देखते हैं अब ऐसा है उनका लोकल मुद्दा है वहाँ नवास के पास के रहने वाले हैं तो कई बार कई कंडिडेट बार बार जो ख़ड़े होते हैं तो इसके कारण को इस्थानी लोग बरोट क कियार को अदर लोग सबाल तो कहीं कुछ ज़्जादा हैं कि फिर वार वी तो पुरी पूरी सीटा है और अभी बेतूल में एक उम्मीदबार का नेधन हो गया है बेतूल वाला तो हो सकता अभी चुना आयोग इसमें गोशना करें जो भी डेट नेधारी थो वो अलग मेटर है मंगर रुजान तो है आये और भी लोगों से चर्चा करेंगे यहाँ पर कि क्या कहना है उनका चुनाव को लेकर के क्या राय रखते है जी सर क्या नाम हुआ आपका श्रीकान नाम है सर ये बताइए सर क्या माहोल चल रहा है इस सीट पर लोकसभा चुनाव का सर बीजेपी का सर समझ में आ रहा है तो क्या कारण लगता है आपको की बीजेपी का क्यों है सर मोदी फैक्टर है सर और कुछ नहीं मोदी फैक्टर काम कर रहा है काम हुआ है यहाँ विकास का मोदी सरकान बहुत जादा तो नहीं समझ में आ रहा है मतलब जो लोकल सांसाथ हैं या रहे हैं कुरस्ते जी उनका कुछ बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं है मोदी की लहर में वो निकल जाएंगे पूरे MP का क्या लग रहा है सर सिनारिय वाप MP का तो बहुत ज्यादा नहीं कह सकता पर मंडला का यह है कि मंडला सीट तो बाजपा को जाएगी ठीक दन्यवाद सर जी आपका क्या नाम हुआ सर विकास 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 यहीं के रहने वाल है आपको क्या लग रहा है इस बार किसकी सरकार बन रही है प्रलब बीजेप यां कॉंग्रेस को न पसंदा आप आपका क्या नाम है क्यों लग रहा है आपको क्या लग रहा है आपको क्या नाम हुआ आपको क्या लग रहा है आशी शविशकर्मा जी जेपी का जोर है क्या कारन लगता है इसके बिचे क्यों है क्या कहते है सब कुछ तो हो रहा है अपने एधार यानि बीजेपी बर जादा विष्वास है को जी हां बिलकुल जी आईए और भी लोग जो है यहां उनसे चर्चा करेंगे चुनाव को लेकर वो क्या कहते हैं जी सर क्या नाम हुआ आपका सैलेंड पटेल पहले चरन में ही मद्दान है यहां पर क्या है सर महोल क्या लग रहा आपको रुजान सर रुजान तो आप सब जानती है जब कुमाल रुजान के आने वाला है फिर भी आपके इसाब से क्या कारण लगता आपको विजेपी के वाला है विकास जी राहूल गांदी भी आये थे यहां इस लोकसवा सीट पर प्रचार करके गए हैं उसका कुछ असर होगा नहीं हो सर असर तो वह हो रहा अब दो सब नतीजे बताएंगी सब जी यहां सर जो लाड़ा नाच जी का परिवार जीता आया उस पर कभी वह कभी उनकी पत्नी कभी उनके बेटे इस वाली तो नहीं हो नहीं हो यह देखा आपने केजरिवाल वाला प्रकरन देखा होगा अगर आपने जेल में है उस पे अभी लेटा सब्डेटा है जैसे कल हाई कोट वो गे थे और हाई कोट ने काया है कि हमने सबूत देखे हैं और ये प्रथम दृष्ट्या केज्रिवाल इसमें आरोपी नजर आते हैं इसलिए उनको ना गिरफतारी पर रोक लगी ना बेल मिली कैसे देखते हैं कोट मे प्रथम दृष्ट्या माना जा रहा है कि है गोटा उसके बार में कुछ नहीं सकते हैं ज्यादा नोलज आपने सब्सक्राइब नहीं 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 प्रचार करके गए आमाद्वी पार्टी का पहले पर देखे हैं जी दन्यवाद सर क्या नाम हूँ आप राम रागुंसी रा महां के रहने वाले कि यह मंड़ा के क्या लग रहा है इस बार चुनावी महूँ के बाचपा जी कॉंग्रेस नहीं क्या कारने क्यूं है बीजेपी के साथ मोधी को नहीं क्या करने कूल रहे है कि 10 साल होगे अब बदलाव करो अब राहूल गंधी को बनाओ एक बार हम लोग वो तो कहते हैं मैं सबकुछ गरूंगा युवाओं के लिए वो पीमन लागी ना, बिलकुल नहीं अब सर्भ ऐसी भी बोलते हैं व्रद्धर कमार वंशी हैं ना में बंपने च्था पिसको देता तर्फ बिजए को देता है वह थो तो बोलता ही रहेगा न हमें से बोलता रहता है हुआ है बागी तो हम लोग है न हम लोग जानते हैं क्रो इन यह हो रहा एकynenixa काम हो रहा है ऊएगने तो कंग्रेस तौन रहे हैं किकिक आम नहीं किया है कुछ क्या काम दिखा आपको उढ़ा आपका क्या नाम शुक्ला जी आप बताईे राहul गांधी को देंगे वोड देके पपू का अपने माते पे थोड़ी लगवाना है उसी के माते पे रहने तो पपू का टपा पा हमाई माते बिद बड़ देंगे तो हम तो केवल भाजपा को वो वेकिए लुट भी किया था तो बीजेपी को और अभी भीजेपी को क्योंकि दिखता है ना मंला में रोड मंला में इंफ्रास्टर्चर मंला में ट्रेन आ गई मंला से माल बुखोने लगा सब को चौरा है मंला पहले नहीं पहले नेरो गेज थी उसको भी ब्रोड गेज का करना अटल बिहारी बाचपे ने किया 2003 के बाद जैसे इनकी सरकाराई काम बंद हो गया 2014 में जब फिर से मोदी जी आई तब काम चालू हुआ ब्रोड गेज हो गई मंडला से ट्रेंज जाने लगी मंडला में मेडिकल कॉलेज का शेलानियास हो चुका है तो ग्रोथ दिख रही है ना दिख रही है हवा में बात नहीं करते जैसे हमाई राहुल कानी जी करते आदर नहीं कि लीटर में वो आंटा बेच लेते हैं, केलो में वो तेल बेच लेते हैं, ऐसा हम लोग भी समझदार हैं थोड़े से, तो दिखता है इस पर थोड़ी और मैं जानना चाहूंगा कि आप इस पर जो है वो रोशनी डालें ऐसा और भी कई जगा देखा गया, मैंने भी जो खुद अब्जर्वेशन किया, कि जो काम जैसे इटल भीहर इवाज पर इस तरकार में जो आए बीच में उनकी गती एकदम स्लो हो गई, 2004-14 के बीच में, फिर 2014 के बाद उन्होंने गती पगड़ना शुरू किया और उसको फिर कॉंग्रेस ऐसे मैनूबलेट करते हैं कि यह लाया तो हम नहीं था कॉंग्रेस के समय में पॉलसी पैरलेसिस होता था, आपको मालूम है 2004-14 के बीच में सुप्रीम कोट ना होता तो देश का क्या हो जाता कहां पहुँच गया था भारत, कहां पहुँच गया था इंफलेशन रेट, हमारे फॉरेन रिजर्ब सब खतम हो गए थे उनके हां केवल पॉलसी पैरलेसिस था, प्राइम मिनिस्टर के पीछे एक दूसरी प्राइम मिनिस्टर की सलाकार समीती थी आपको तो पता होगा जो सोनिया गांदी जी ने करके रखी थी, वो करते थे न तो पॉलसी पैरलेसिस में कुछ नहीं हुआ, आप शुरुवात, मोदी जी यही तो कहते हैं कि हम कारे का सिलान्याज भी करते हैं, तो उद्गाटन भी करते हैं, मोदी जी ने बेट द्वार क ओखा के बीच के पुल का शिलान्यास गया, तो अभी एक महीने पहले उद्गाटन भी किया, यही फरक है उन में और इन में, मोदी जी में, कि मोदी जी कहते हैं और उसको करके दिखाते हैं, यही बेसिक डिफिलन्स है। आप दिंडोरी रोड पे चली जाओ, तो तीन ब्रिजेज जो बहुत परेशानी थी, राम नगर, अंदर, क्या नाम बोल रहा हूँ है, मुनू का सोटा, कि जहां की प्याज आती थी, वहां नर्मदाजी पे एक ब्रिस था, वो कंप्लीट हो गया, ऐसे बहुत सारे काम हैं, जो शुरू भी इनने की हैं, और कंप्लीट भी इनने की हैं, जैसे ही ये सीट जो है, आदिवासी बहुल सीट है, और अभी दो दिन पहले राहूल गांदी आये थे, और उस दिन में वहीं था, कवरेज कर रहा था, तो उस दिन राहूल गांदी ने मन से कहा, कि बीजेपी जो है, ये क्या कर रहे है, कि आदिवासियों की जगा छीन ले रही है, और उद्योग पतियों को दे दे रही है, बिजनसमेन को दे दे रही है, आप तो यहीं कहा है, आप इस पर क्या कहना चाहिए? भाई, उनको स्पीच लिखा, मिल गया कि भाई, आज इस तेज दूप में आप खड़े है, भले बारिश हो जाए, लेकिन वो भो ही पढ़ देते हैं कि इस तेज दूप में आप खड़े हो, तो थोड़ा अपडेट होना चाहिए उनको, मनला जिला, मध्यप्रदेश की कांगरेस को खाली कर दिया नो, आज बचा कौन इकांगरेस में बताओ, केवल तीन लोग बच्छे हैं, केसी वेडू कॉपाल, राहूल गांदी, बचा कोन इकांगरेस में देखो, हैं, इंदरा गांधी, हाँ, सोरी, सोनिया गांदी, सोनिया जी बची है, और वो मैं प्रि हम तीचे ने तो दिक्कत तो है ना तो हो सकता इस चुनाओं के बाद राहुल गांधी जी पर्मनेटली इटली चले जाए नानी के घर इसी बीच आपने एक और प्रकरन देखा होगा कल एक दिल्ली हाई कोड की तरफ से एक बड़ा जो है यहां पर फैसला कह सकते हैं कुछ भ भी हमने सबूत देखे वो सबूत प्रयाप्त है इनको गिरफतार करने के इनकी संलिपता है इस शराब गोटाले में तो अब इसको आप कैसे देखे जब कोड मान रहा है अरविंद केजरिवाल तो शुरू से एनार्किस्ट रहा है उसने उस व्यक्ति को धोका दिया जिसने उसको खड़ा किया अना हजारे के अंदोलन से निकले हुए विक्ति है जो अना हजारे की बात नहीं मान रहा है मतलब जो अपने पिता तुले जिन्होंने वो अंदोलन खड़ा किया जिससे आपको सब कुछ मिला और अरविंद केजरिवाल को देश की किस संस्ता पे भरोसा आप बता दिए, ना उसको ED पर भरोशान ना उसको CVI पर भरोशान उनरेबल कोर्ट पर भरोशान नहीं, जब कि कोर्ट ने भी टिपनी किये कि आपके खिलाब इतने सबूत हैं कि आपके खिलाब मामला बनता है, अब उनके एक बार बोल लोगे, दो बार बोल लोगे, तीन बार बोल लोगे, चौथी बार तो दिखता है जूट के पंख नहीं होते, चौथी बार आप एक्स्पोज हो जाओगे, वह इस ते तियार बिंद के जीवाल की है, आप 2014 का चुनाओ देखो, 7 सीठ हा रहे, लोग सबह की बात क को मोदी जी विकास डेवलप्मेंट 2049 के व्यूपे बात करते हो, अभी तक जातियों में अड़े हुए हैं, कि हम जातिगत जन करना कराएंगे, ये कराएंगे, वो कराएंगे, तो भ्रमजाल से बाहर नहीं निकलना है, डेवलप्मेंट की और देखो, विकास की और देखो इतनी सारी योजना है, मुद्रा योजना से लेके, इतनी सारी योजना है यूथ के लिए, रोजगार का मतलब क्या सरकारी नोकरी बस होता है, तो 140 करोड के देश में पूरे 140 करोड सरकारी नोकर तोड़ी हो सकते हैं, हमारा भी तो शॉप है, हमने खुद मुख्यमंत्री युवा श्रम योजना है मुद्रा योजना है मुख्यमंत्री की बहुत सारी योजना है चल रही है तो आपको करना पड़ेगा अब आप यह सोचो कि केवल आपको सरकारी नोपी मिल जाए दिस इस नौट पॉसिबल एक आगरी कमेंड लेना चाहूंगा जैसे की आजादी के लिए सब लड़ाई लड़ी लेकिन अब आमादमी पार्टी का देखने हो क्या मिल रहा है एक तरफ शहीद बगत सिंग एक तरफ सविदान निर्माता बाबारा भीम राओ बीच में केजरिवाल जी की फोटो लगई है और बगत सिंग के पोते ने भी आपती जो उनके बड़े बाइ के पोते उन्होंने आपती दर्च करा दी यह तो मत कीजिए इस पर क्या कहें हैं अपने मूम या मिठ्धू बनना इसी को कहते हैं स्वातंतरता संग्राम सेनानियों का जिनका की मतलब जिनके आधर की कोई सीमा नहीं हो सकती आप हम उसको सीमा में नहीं बान सकते पर यह लोग उनका भी अपमान कर रहे हैं मतलब आप समझ रहे हैं देयर एनार्किस्ट वो ए अच्छे चैनल से आते हैं जेल से गिरोह चलाए जाते हैं सरकारे नहीं चलाए जाती तो ऐसे लोगों के बारे में तो अब हम क्या कमेंड करें जिनको किसी पर भरोसा नहीं है किसी पर अब ये देखो कि मतलब सहीद आजम भगस सिंग और बाबा साव अमेट कर जिनके बनाए सम्विदान से ये देश इतने अच्छे से चल रहा है उन्होंने सब के लिए सब कुछ किया बाबा साव अमेट करने उसके बराबर आप अपने आपको कर रहे हो तो ये तो वैसे ही अनार की है और ये बरदास्त नहीं हो सकती दिल्ली की जनता भी समझ रही है अब दीरे दीरे आँके खुलती ही परते खुलती है मंत्री का इस्तिफा हो गया आज और उन्होंने भी यही आरोप लगाए है जो इनके आनन जी जो है मेरे ऊपर कोई दवाब नहीं है मेरे ऊपर कोई ईडी का दवाब नहीं मेरे पर कुछ नहीं है मैंने अपनी स्वेक्षा से स्तीफा दिया कारण आपने बता दिया कि मेरे को केबल महुत पीज बना के रखा election के टाइम में after winning election वो ही मुझे अलग साइड लाइन कर दिया ये चर्चा आपने सुनी आज मंडला में हम आप पहुंचे हैं पूरे लोकसभा चुनाव का सर्वे करते और यहां पर जनता ने अपनी राय रखी चुनाव को लेकर भी और साथ-साथ जो वर्तमान पर इद्रिश्य चल रहा है उसको लेकर भी अब आपकी इस पूरी चर्चा से जो राय हो जरूर कमेंट बॉक्स में शेर करें और देखते रहें दन्यूस पर दोज़ार चुबिस लोकसभा चुनाव जनता का सर्वे